ईमानदार होने का अर्थ है हजार मनकों में अलग चमकने वाला हीरा। हेलो एवरीवन, मैं आपकी दोस्त पुष्पा आपके लिए एवरग्रीन डिज़ाइन लेके आई हूँ। इस डिज़ाइन को आप फीमेल स्वेटर में डाल सकते हैं, जैसे Cardigan है, जैकेट है और बेबी स्वेटरों में, फ्रॉक में ये झालर में बहुत ही प्यारा लगेगा। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए आपको टेन के मल्टीपल में, दस के मल्टीपल में फंदे लेने होंगे। दस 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 प्लस सात फंदा एक्स्ट्रा। बारह सिलाइयों का डिज़ाइन है, इन्हीं बारह सिलाइयों को बार बार रिपीट किया जाता है, तो इस तरह से डिज़ाइन बन के आता है। फ्रंट से ये इस तरह से बन के आता है, बैक साइड से ये इस तरह से बन के आता है। बॉर्डर बनाने के बाद जितना भी फंदा आपको बढ़ाना हो बढ़ाइए, इसी के अकॉर्डिंग टेन के मल्टीपल में फंदे लीजिए और प्लस सेवन कीजिए, तो ये डिज़ाइन जो है एक्यूरेट बैठेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि इस डिज़ाइन को कैसे बनाया जाता है। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए मैंने सिलाई पे टेन के मल्टीपल में फंदे लिए हैं, twenty plus seven, twenty seven फंदे। तो मैंने इस तरह से बॉर्डर बनाया है, जैसे Cardigan में डालें तो इस तरह से बॉर्डर डाल के आप बना सकते हैं। तो फर्स्ट रो जो है वो पूरा सीधा सीधा बनेगा। फर्स्ट रो पूरी सिलाई हम सीधा बनाएंगे। फर्स्ट रो कंप्लीट हुआ। सेकंड रो पूरी सिलाई उल्टा उल्टा बनाएंगे, उल्टी बुनाई। सेकंड रो कंप्लीट हुआ। थर्ड रो फर्स्ट फंदा स्लिप करेंगे। अब यहाँ से डिजाइन स्टार्ट होगा। फर्स्ट फंदा स्लिप करने के बाद पांच फंदा सीधा बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच। पांच फंदा सीधा बनाने के बाद ऊन आगे लेके आएंगे। अब पांच फंदे को एक साथ पीछे से बैक साइड से बनाना है। ये चार फंदे हो गए, एक फंदा और इसको पीछे से लेते हुए जाली बनाते हुए थोड़ी ढीली हाथों से इस फंदे को इस तरह से पांचों फंदों को एक साथ बनाते हुए एक फंदा यहाँ पे निकाला गया है, एक जाली बना है और फिर से इस फंदे को पीछे से लेते हुए बैक साइड से एक बार और इसको बनाएंगे। फिर उन आगे लेते हुए जाली बनाते हुए पांच फंदा सीधा, पांच फंदा सीधा बना। अब ऊन आगे लेते हुए फिर से पांच फंदों को एक साथ बनाएंगे, जाली बनाते हुए चार पाँच, इस तरह से पीछे से लेते हुए बनाने के बाद इस फंदे को इस तरह से दोबारा से इसको बनाएंगे पीछे से, इस तरह से बनाते हुए इसे स्लिप करेंगे, ऊन आगे लेके आएंगे, जाली बनाते हुए लास्ट में पांच फंदा सीधा, एक फंदा एज स्टिच। तो ये third row. Fourth row back side पूरी सिलाई उल्टा उल्टा बनेगा। फोर्थ रो कंप्लीट हुआ। फिफ्थ रो फर्स्ट फंदा स्लिप करेंगे, पांच फंदा सीधा बनाएंगे, दो तीन चार पाँच, पांच फंदा सीधा बनाते हुए यहाँ पे दो फंदा मिसिंग है, तो ये जो थर्ड रो में यहाँ पे पाँच का एक किया गया, तो एक फंदा इधर बढ़ा, एक फंदा इधर बढ़ा, दो फंदा अभी और कंप्लीट करना है। तो ये जाली वाला फंदा जो है इसको हम सीधा बना लेंगे। अब ये सेंटर वाला फंदा जो है यहाँ पे जाली बनाएंगे, ऊन आगे लेते हुए जाली बना, फिर ऊन आगे जाली बनाते हुए एक फंदा सीधा। तो यहाँ पे अब पांच फंदा कंप्लीट हुआ फिफ्थ रो में। अब फिर से पांच फंदा सीधा बनाएंगे, ये जाली वाला फंदा सीधा बनाते हुए अब यहाँ पे एक जाली और बनेगा। यहाँ पे ऊन आगे लेते हुए ये सेंटर वाला फंदा जो है इसको सीधा बनाते हुए यहाँ जाली बनाएंगे, फिर ऊन आगे लेते हुए यहाँ पे एक फंदा बढ़ाएंगे। तो इस तरह से यहाँ एक दो तीन चार पाँच, तो यहाँ पे कंप्लीट हो गया पांच फंदा। फिर लास्ट में पांच फंदा सीधा, ये एक एज स्टिच। तो फिफ्थ रो कंप्लीट हुआ। सिक्स्थ रो, सिक्स्थ रो पीछे से सारा फंदा उल्टा उल्टा बनेगा। सिक्स्थ रो कंप्लीट हुआ। तो इस तरह से ये डिज़ाइन बन के आया है। अब इसको यहाँ पे चेंज करेंगे, यहाँ, यहाँ और यहाँ। तो इस तरह से ये कट कट के बनता है। तो छः सिलाई कंप्लीट हुई। फिर से फर्स्ट रो की तरह हम दो सिलाई सिंपल बनाएंगे। सेवन्थ रो पूरी सिलाई सीधी बनेगी। सेवन्थ रो कंप्लीट हुआ, सिंपल सीधा बना है सेवन्थ रो। एट्थ रो पूरी सिलाई उल्टी उल्टी बनाएंगे। एट्थ रो कंप्लीट हुआ। नाइन्थ रो फर्स्ट फंदा स्लिप करेंगे, ऊन आगे लेते हुए अब यहाँ पे पांच फंदों को एक साथ पीछे से बनाते हुए स्लिप करेंगे, जाली बनाते हुए चार पाँच पीछे से इस तरह से लेंगे और इस तरह से जाली बनाते हुए ढीली हाथों से इस तरह से पांचों फंदों को स्लिप करेंगे। फिर से इस फंदे को लेते हुए इसको एक बार और सीधा बनाएंगे, फिर ऊन आगे पांच फंदा सीधा। अब यहाँ जहाँ डिज़ाइन बना था पांच फंदों का, ये सिंपल सीधा बनेगा। दो तीन चार पाँच।
फिर ऊन आगे लेंगे। अब पांच फंदों को एक साथ, दो, तीन, चार, पाँच, पांच फंदे को इस तरह से पीछे से जाली बनाते हुए ऊन आगे है, पांचों को एक साथ बनाते हुए पांचों फंदों को स्लिप करेंगे और फिर से इस फंदे को पीछे से थोड़ा इस तरह से करते हुए इसे दोबारा से सीधा बनाएंगे। फिर उन आगे पांच फंदा सीधा, पांच फंदा सीधा, फिर उन आगे लेते हुए वही प्रोसेस पांच फंदों का, पांच फंदों को एक साथ बनाते हुए पीछे से यहाँ पे जाली बनेगा। इस तरह से बनाते हुए इस फंदे को स्लिप करेंगे पांचों को। अब फिर से इसे लेफ्ट सिलाई पे लेते हुए पीछे से एक बार और सीधा बनाएंगे, फिर उन आगे और जाली बनाते हुए एक फंदा सीधा, पीछे से दसवां सिलाई पूरा फंदा उल्टा उल्टा बनाएंगे बैक साइड। अब ग्यारहवां सिलाई, फर्स्ट फंदा स्लिप करेंगे, ये जाली वाला फंदा हम सीधा बनाएंगे। अब ये सेंटर वाला फंदा है ये, अब ऊन आगे लेते हुए यहाँ जाली बनाते हुए एक फंदा सीधा, यहाँ एक फंदा बढ़ गया, फिर ऊन आगे और यहाँ पे सीधा बनाते हुए दूसरा फंदा बढ़ा, तो यहाँ पे पांच फंदा हो गया, तीन दो पाँच, तो पाँच का पाँच यहाँ पे कंप्लीट होता है। अब पांच फंदा सीधा, फिर से वही प्रोसेस, सेंटर वाला फंदा जो है ये यहाँ पे जाली बनाते हुए सीधा बनाएंगे, फिर उन आगे लेते हुए जाली बनाते हुए यहाँ पे सीधा बनाएंगे, तो पाँच का पाँच फंदा यहाँ कंप्लीट हो गया है। फिर पांच फंदा सीधा बनाएंगे, फिर उन आगे लेते हुए जाली बनाते हुए एक फंदा यहाँ बढ़ाएंगे, फिर उन आगे जाली बनाते हुए एक फंदा यहाँ बढ़ गया, लास्ट में एक फंदा सीधा। तो इस तरह से यहाँ कंप्लीट हो गया पाँच का पाँच फंदा। बैक साइड ट्वेल्थ रो बारहवां सिलाई पूरा फंदा उल्टा उल्टा बनाएंगे।
तो इस तरह से ये डिज़ाइन बन के आया। बारह सिलाइयों का डिज़ाइन है। इन्हीं बारह सिलाइयों को बार बार रिपीट करना है। आशा करती हूँ आपको ये डिज़ाइन पसंद आया होगा। मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक एंड शेयर कीजिए। मिलती हूँ एक नए डिज़ाइन के साथ, तब तक के लिए take care and God bless you all. Thank you.